तो आइए इस बार आपको लिए चलते हैं उत्तर प्रदेश, क्योंकि हम पहुंचे उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड, और क्या कह रही है उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड की जनता, ये अब हम आपको बताएंगे पीएससी यानी पॉलिटिकल स्टॉक एक्सचेंज में। श्रीकांत शर्मा भारतीय जनता पार्टी की तरफ से, राजीव शुक्ला जी congress पार्टी की तरफ से, जूही सिंह जी हमारे साथ समाजवादी पार्टी की तरफ से। लेकिन इससे पहले कि इनसे बातचीत करें, ये सर्वे कैसे हुआ है ये समझ लीजिए। संसदीय क्षेत्र अस्सी गए, यानी सभी के सभी में हम पहुंचे उत्तर प्रदेश में। तीस हजार चार सौ सैंपल साइज देखिए, पंद्रह सितंबर से उन्नीस नवंबर सितंबर तक ये जो सप्ताह है उसके बीच का ये सर्वे है। तीस हजार चार सौ लोगों तक हम पहुंचे हैं। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि पंद्रह सितंबर से उन्नीस सितंबर के बीच ये तीस हजार चार सौ लोग उत्तर प्रदेश में क्या सोच रहे थे। आइए अब आपको जल्दी से बता देते हैं, क्योंकि शुरुआत वहीं से करेंगे। नरेंद्र मोदी वर्सेस rahul gandhi, क्या आज भी यूपी का दिल धड़कता है नरेंद्र मोदी के लिए? पीएम की रेस में कौन है ज्यादा ताकतवर? तो ये देखिए कैसे ये ग्राफ बढ़ रहा है और अड़तालीस पर पहुंच रहा है, जबकि बाईस पर है rahul gandhi. बाईस पर, याद रखिए तीस के आसपास कई राज्यों में पहुंच रहे थे, लेकिन यूपी में बाईस पर। और अब पीएम की रेस के लिए अगर उत्तर प्रदेश में हम mayawati और अखिलेश का ऑप्शन देते हैं तो देखिए mayawati की तरफ नौ फीसदी लोग जाते हुए दिख रहे हैं, जबकि सात फीसदी लोग akhilesh yadav की तरफ। तो यह भी महत्वपूर्ण है, ध्यान रखिएगा। ये ऐसी परिस्थिति है जब ये तीनों हाथ मिलाएं तो क्या होगा, इस पर भी चर्चा करेंगे कि क्या mayawati अखिलेश के हाथ मिलाने से मोदी को हो सकती है परेशानी। मोदी सरकार का कामकाज दिल थाम कर बैठिए, क्योंकि यूपी की जनता बताएगी कि संतुष्ट तिरपन फीसदी लोग हैं। इसके बाद जो दूसरा आंकड़ा है उस पर खास नजर रखिएगा, जैसा कि हम आपको हमेशा बताते हैं, सोलह फीसदी ठीक ठाक कह रहे हैं, मतलब अगर इनका दिल बदला तो उधर भी जा सकते हैं और इधर भी जा सकते हैं। असंतुष्ट कहने वाले अट्ठाईस फीसदी हैं मोदी सरकार के कामकाज पर। यह उत्तर प्रदेश का रिपोर्ट कार्ड है नरेंद्र मोदी की सरकार पर। तिरपन, सोलह ठीक ठाक और अट्ठाईस फीसदी। और सबसे बड़ी बात जिसकी हो रही है चर्चा, वो बुआ भतीजे के गठबंधन की। जूही जी मुस्कुराएंगी, जी हाँ मुस्कुराइए कि आप लखनऊ में हैं, लेकिन आपको मुस्कुराने का मौका मिलेगा नहीं। हाँ लो, मतलब सैंतालीस फीसदी लोग इस गठबंधन को थम्स अप दे रहे हैं। ये गठबंधन अगर होता है तो उनको लगता है कि BJP को इसका नुकसान होगा, जबकि नहीं होगा नुकसान कहने वाले बत्तीस फीसदी लोग हैं। ये आंकड़ा बहुत दिलचस्प है, याद रखिएगा। बत्तीस फीसदी लोग कहते हैं कि इस गठबंधन से कोई नुकसान नहीं होगा। जो उपचुनाव हुए थे वो आपने देखा था क्या हाल हुआ था। पता नहीं कहने वाले भी इक्कीस फीसदी। अब ये पता नहीं वाले किधर जाएंगे, इक्कीस फीसदी भी काफी बड़ा फिगर होता है, ये किधर जाएंगे ये महत्वपूर्ण है। ये देखिए जो हर पांचवा वोटर है लगभग सौ में, वो ये कह रहा है कि नहीं पता, नहीं पता कि इस अलायंस से BJP को नुकसान होगा या होगा फायदा, जबकि सैंतालीस फीसदी सीधे सीधे कह रहे हैं कि हाँ फायदा होगा। अब आपने देख लिया है कि गठबंधन पर क्या है। अब बात जरा महंगाई की, क्योंकि आजकल कहीं भी जाइए लोग ये पूछते हैं कि पेट्रोल डीजल ये जो लगातार बढ़ती कीमतें हैं उसका क्या करेंगे सरकार। तो फिर हाँ, केंद्र तेल पर टैक्स घटाए। मोदी जी और उनकी पार्टी अगर सुन रही है तो ध्यान से सुनिए, सत्तासी फीसदी लोग, श्रीकांत शर्मा जी हमारे साथ जुड़ गए, सत्तासी फीसदी उत्तर प्रदेश के लोग तीस हजार चार सौ में से कह रहे हैं कि आप दाम घटाइए, जबकि छह फीसदी ऐसे भी हैं जो कहते हैं कि नहीं ये मत कीजिए। तो ये देखिए, ये आंकड़ा बहुत महत्वपूर्ण है, सतासी और छह फीसदी का। अब बात एक ऐसी डील की जो आसमान से टपकी है, BJP को परेशान कर रही है और इस मुद्दे का इस्तेमाल rahul gandhi जमकर कर रहे हैं। हालांकि ये अलग बात है कि यूपीए में कीमत क्या थी, इस पे वो अलग अलग जगह अलग बातें बोल गए। हाँ, राफेल डील के बारे में पता है, जब उत्तर प्रदेश में हमने लोगों से पूछा कि आखिर ये डील क्या है जिस पर इतनी चर्चा हो रही है, rahul gandhi जिस पर प्रहार कर रहे हैं, तो इक्कीस फीसदी हर पांचवा वोटर कहता है कि हाँ वो जानता है। तो याद रखिए, सौ में से पांचवा वोटर ही, हर पांचवा वोटर जानता था। अब ये देखिए, अस्सी फीसदी यानी उन्यासी फीसदी लोग जानते ही नहीं हैं कि क्या है राफेल डील, तो क्या वो समझें कि क्या घपला घोटाला हुआ है। लेकिन इसके आगे चढ़कर हमने एक सवाल और उनसे पूछा है जो कि बहुत महत्वपूर्ण है। सवाल यही है कि क्या सरकार को इसकी कीमत बतानी चाहिए, केंद्र को क्या राफेल की कीमत बतानी चाहिए? हाँ कहने वाले अट्ठारह फीसदी लोग थे जो ये मान रहे थे कि हाँ सरकार को जल्द से जल्द बोलना चाहिए। बयासी फीसदी कह रहे थे कि नहीं, नहीं बताना है। अब ये भी दिलचस्प है, इतने कम लोग जानते हैं, उनमें से इतने लोग कहते हैं कि हाँ सरकार को कीमत बतानी चाहिए और बयासी फीसदी कह रहे हैं कि कीमत मत बताइए। अब बात मुद्दों की जल्दी से कर लें कि अगर आज चुनाव हो तो आखिर मुद्दा क्या होगा उत्तर प्रदेश की जनता के लिए। ध्यान से देखिएगा, सबसे बड़ा मुद्दा जो वहां की जनता के लिए है वो है पीने का पानी। पच्चीस फीसदी लोग, आगे कीजिए। स्वच्छता तिरतालीस फीसदी, तैंतालीस परसेंट आज भी कह रहे हैं कि स्वच्छता दूसरा सबसे बड़ा मुद्दा होना चाहिए। कृषि छत्तीस, अब तैंतालीस दरअसल सबसे बड़ा आंकड़ा हो गया, उसके बाद से कृषि छत्तीस फीसदी लोग कह रहे हैं कि कृषि जो है वो सबसे बड़ा मुद्दा होना चाहिए। महंगाई पर उनतीस लोग अटके हुए हैं, उनतीस फीसदी लोग अटके हुए हैं। और उसके बाद जो अगला सबसे बड़ा मुद्दा है वो रोजगार का। सबसे बड़ा फिगर तो देखिए अब आया, सैंतालीस फीसदी यानी लगभग आधी आबादी तीस हजार चार सौ में से रोजगार को अपना मुद्दा मान रही है। अब जल्दी से योगी की कर लेते हैं कि योगी का भी रिपोर्ट कार्ड जल्दी से ले लेते हैं, क्योंकि योगी की भूमिका रहेगी अगर दो हज़ार उन्नीस में यूपी में कुछ करना है तो अगला सीएम जो हमने उनसे पूछा है कि अगला सीएम कौन हो, तो तिरतालीस फीसदी लोग अभी भी योगी आदित्यनाथ के नाम पर टिके हुए हैं, जबकि akhilesh yadav के लिए उनतीस फीसदी उनतीस फीसदी akhilesh yadav के लिए ये महत्वपूर्ण है, और mayawati अट्ठारह फीसदी। अब ये देखिए, पीएम की रेस में mayawati आगे थी, लेकिन सीएम की रेस में akhilesh yadav ने mayawati को पछाड़ दिया है। तो ये है तिरतालीस, उनतीस और अट्ठारह फीसदी का आंकड़ा, जो कि अगला सीएम कौन हो उत्तर प्रदेश का उसमें दिखाई दे रहा है। आ, कुल मिलाकर तस्वीर अब साफ है, लेकिन अब राज्य सरकार का कामकाज जल्दी देख लेते हैं कि रिपोर्ट कार्ड पर लोगों का क्या कहना है, जिसके बाद हम चर्चा की शुरुआत करेंगे। राज्य सरकार के कामकाज पर थम्स अप देने वाले इकतालीस फीसदी हैं जो कह रहे हैं कि हाँ, हम सरकार के योगी आदित्यनाथ के काम से संतुष्ट हैं। श्रीकांत शर्मा जी हमारे साथ हैं, उनके कामकाज से संतुष्ट हैं। ठीक ठाक बीस परसेंट बड़ा आंकड़ा, हर पांचवा आदमी इस सर्वे में कह रहा है ठीक ठाक है, बॉर्डर लाइन है। असंतुष्ट सैंतीस फीसदी है।
उत्तर प्रदेश की हर खबर अपने मोबाइल पर पाने के लिए आप यूट्यूब पर जाकर UP Tak ऑफिशियल को सब्सक्राइब कीजिए। आप हमें फेसबुक पर लाइक भी कर सकते हैं और ट्विटर पर फॉलो भी।